महाकाल की नगरी उज्जैन में महाकाल ज्योतिर्लिंग के अलावा चौरासी महादेव भी स्थापित हैं, जिनका अपना अपना अलग महत्व है। इन चौरासी महादेवों के दर्शन करना बेहद लाभकारी होता है। आइए जानते हैं इन चौरासी महादेव के महत्व एवं इनके इतिहास के बारे में। उज्जैन के हरसिद्धि द्वार पर स्थित लोकपालेश्वर महादेव चौरासी महादेवों में बारहवें नंबर के महादेव हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार प्राचीन युग में हिरण्यकश्यप की छाती से अनेक दैत्य पैदा हुए। उन्होंने सारी पृथ्वी को उथल पुथल कर दिया, यज्ञ नष्ट हो गए। तब लोकपाल डरकर भगवान विष्णु के पास गए और अपनी रक्षा हेतु निवेदन किया कि भगवान, आपने पहले भी नमुची, वृषपर्वा, हिरण्यकश्यप, नरक, मूर्ख आदि से हमारी रक्षा की है, अब इन राक्षसों से भी हमारी रक्षा करो। तब विष्णु उन्हें मारने के लिए आगे बढ़े। इस पर दैत्य समुद्र में छिप गए। वे रात्रि को बाहर आकर उत्पात मचाने लगे। स्वर्ग में जाकर उन्होंने इंद्र को दक्षिण दिशा में, धर्मराज को पश्चिम दिशा में, वरुण को और उत्तर में कुबेर को जीत लिया। तब देवता और लोकपाल विष्णु जी के पास फिर से गए। विष्णु जी ने समझाया कि महाकाल वन में जाओ, पंचमुद्रा, भस्म, घंटा, नुपुर, खटवांग, कपाल आदि धारण कर ब्रह्मा जी को साथ लेकर लोकपाल यहाँ आए और उन्होंने एक बड़ा लिंग देखा। उसकी स्तुति करने पर उनसे भयंकर ज्वालाएं निकली, जिससे दैत्य भस्म हो गए। इसके बाद इस लिंग का नाम लोकपालेश्वर हो गया। तब देवता लोकपालों के साथ अपने अपने स्थान को लौट गए। इस शिवलिंग का सोमवार अष्टमी, चतुर्दशी, संक्रांति को दर्शन करने से स्वर्गलोक प्राप्त होता है। चौरासी महादेवों के महत्व को जानने के लिए और उनके साक्षात दर्शन के लिए हमारे YouTube channel को आज ही सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक व शेयर करें, ताकि बाकी लोग भी इसके महत्व और इनकी महत्ता के बारे में जान सकें। ओम नमः शिवाय।